नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
ईडी के समन के खिलाफ Cm Hemant का 6 अक्टूबर को होगी सुनवाई। ईडी के समन के विरुद्ध Jharkhand हाई कोर्ट पहुंचे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की याचिका पर 6 अक्टूबर को सुनवाई होगी। यह मामला चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्रा व जस्टिस आनंद सेन की खंडपीठ में सुनवाई के लिए सूचीबद्ध हुई है। ईडी ने हेमंत सोरेन को समन जारी कर पूछताछ के लिए बुलाया है। हेमंत सोरेन ने ईडी के समन को अवैध बताते हुए हाई कोर्ट में चुनौती दी है। इससे पहले हेमंत सोरेन ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की थी। बता दें, सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें हाई कोर्ट में पक्ष रखने का निर्देश दिया था। इसी आलोक में हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की गई है। याचिका में कहा गया है कि ईडी ने उन्हें पहले भी अवैध खनन मामले में समन जारी किया था। समन पर उन्होंने ईडी के समक्ष उपस्थित होकर अपना बयान दर्ज कराया। इस दौरान उन्होंने अपनी और अपने परिवार की सारी संपत्तियों का ब्यौरा भी दिया है। Jharkhand के चार लाख किसानों की होगी कर्ज माफी। राज्य सरकार की महत्वाकांक्षी Jharkhand कृषि ऋण माफी योजना का लाभ लेने के लिए कम किसान आने लगे हैं। किसानों की कम संख्या को देखते हुए अब कृषि विभाग ने एनपीए घोषित खाताधारी को ऋण माफी योजना का लाभ देने पर विचार कर रहा है। ऐसे किसानों की संख्या करीब चार लाख आंकी गई है। योजना को शुरू करने को लेकर बैंक के वरीय अधिकारियों की कृषि विभाग के अधिकारियों के साथ एक दौर की बैठक भी हो चुकी है। इसमें बैंक के अधिकारियों ने कहा है कि इस पर स्थानीय स्तर से निर्णय नहीं हो सकता, इसके लिए बोर्ड स्तर से निर्णय लेना होगा। इसके लिए दूसरे राज्यों के मॉडल को अपनाया जा सकता है। चालू वित्तीय वर्ष में मात्र चौंतीस हजार सात सौ किसानों ने ही कृषि ऋण माफी के लिए आवेदन किया है। बीते वित्तीय वर्ष तक चार लाख चौदह हजार से अधिक किसानों का ऋण माफ हो चुका है। इस पर राज्य सरकार करीब 1818 करोड़ से अधिक खर्च कर चुकी है। Jharkhand बिहार सीमा पर सीआरपीएफ की सातवीं बटालियन संभालेगी कमान। पलामू में तैनात सीआरपीएफ के जाने की खबर के बाद ग्रामीणों ने विरोध शुरू कर दिया है। ग्रामीणों के अनुसार सीआरपीएफ की मौजूदगी से पलामू में शांति व्यवस्था थी। सीआरपीएफ के जाने के बाद नक्सल गतिविधियां बढ़ सकती है। वहीं सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार कुछ दिनों के लिए Jharkhand बिहार सीमा पर सीआरपीएफ की सातवीं बटालियन कमान संभालेंगी। बता दें, Jharkhand बिहार सीमा पर नक्सल अभियान में सीआरपीएफ की सातवीं बटालियन कमान संभालेगी। सीआरपीएफ की सातवीं बटालियन फिलहाल चाईबासा के सरांडा में तैनात है। पलामू में सीआरपीएफ की 134 बटालियन Jharkhand बिहार सीमा पर तैनात है, जिसे सरांडा में तैनात किया जा रहा है। अगले कुछ दिनों में 134 बटालियन पूरी तरह से सरांडा में शिफ्ट हो जाएगी।
पलामू में बोले Cm Hemant, किसानों पशुपालकों को आत्मनिर्भर बनाएंगे। पलामू जिले के मेदिनीनगर सदर प्रखंड के चियाकी स्थित गनके में बुधवार को 28 करोड़ की लागत से निर्मित मेधा डेयरी प्लांट का मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने उद्घाटन किया है। मौके पर श्री सोरेन ने कहा कि किसानों को आर्थिक रूप से मजबूत बनाने के लिए प्रयासरत हैं। किसान पशुपालकों को सशक्त और आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में सरकार तेजी से काम कर रही है। यह डेयरी प्लांट यहाँ के किसानों पशुपालकों के जीवन में बदलाव लाने में मील का पत्थर साबित होगा। किसान अपने पैरों पर खड़े हो व इनकी आमदनी में बढ़ोतरी हो, इसके लिए सरकार ने कई योजनाएं चला रही है। Cm Hemant सोरेन ने कहा है कि योजनाओं से जुड़कर किसान व पशुपालक इसका लाभ उठाएं। कोविड काल में हुई थी रेमडेसिविर की कालाबाजारी, जांच में हुई पुष्टि। कोविड काल में Ranchi में रेमडेसिविर इंजेक्शन की कालाबाजारी की एसआईटी जांच पूरी कर ली गई है। जांच में रेमडेसिविर की कालाबाजारी और अनाधिकृत रूप से बिक्री की बात सामने आई है। एसआईटी ने बताया है कि फर्जी दस्तावेज तैयार कर कोविड काल में रेमडेसिविर इंजेक्शन की कालाबाजारी की गई थी। बता दें, एसआईटी के प्रमुख डीजी अनिल पाल्टा ने बयान जारी कर बताया है कि एसआईटी ने अनुसंधान के क्रम में कई गवाहों के बयान, mobile forensic, computer forensic, voice spectrography test report, medical analysis report के आधार पर जांच की है। इस दौरान एसआईटी ने खुलासा किया है कि कुल 250 वाइल रेमडेसिविर की कालाबाजारी और अनाधिकृत रूप से बिक्री की गई थी। Ranchi में बीच बाजार गिरा विशाल पेड़, कई लोग घायल। राजधानी Ranchi में लगातार हो रही बारिश के कारण सदर थाना क्षेत्र के बांध गाड़ी दुर्गा मंदिर के सामने लगने वाले बाजार के पास एक पुराना विशालकाय पेड़ अचानक गिर गया, जिसकी चपेट आकर पेड़ के नीचे बैठने वाले कई सब्जी विक्रेता और ग्राहक घायल हो गए। हादसे में एक महिला गंभीर रूप से जख्मी हुई है। घटना के बाद आसपास के लोगों ने महिला को इलाज के लिए सैमफोर्ड अस्पताल में भर्ती कराया है, जहां फिलहाल उसका इलाज चल रहा है। वहीं पेड़ के नीचे लगी कई गाड़ियां पेड़ गिरने से क्षतिग्रस्त हो गई। इसके अलावा कुछ अन्य लोगों को भी चोटें आई है। वहीं घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और राहत बचाव कार्य में जुट गई है। वेतनमान की मांग को लेकर टेट पास पारा शिक्षकों ने बोला हल्ला। वेतनमान की मांग कर रहे टेट पास पारा शिक्षकों ने बुधवार को पेयजल मंत्री मिथिलेश ठाकुर के आवास का घेराव किया। डोरंडा स्थित मंत्री आवास के समक्ष धरने पर बैठे टेट पास पारा शिक्षकों ने इस दौरान सरकार पर जमकर निशाना साधा। मंत्री आवास पर धरना दे रहे Jharkhand राज्य टेट सफल सहायक अध्यापक समन्वय समिति के प्रदेश अध्यक्ष मिथिलेश उपाध्याय ने सरकार पर जमकर हमला किया।
प्रदेश अध्यक्ष मिथिलेश उपाध्याय ने कहा है कि अनिश्चितकालीन आंदोलन का आज चौवालीसवां दिन है। सरकार ने अब तक कोई सुधि नहीं ली है। ऐसे में टेट पास पारा शिक्षकों ने मंत्री आवास का घेराव करने का निर्णय लिया है, जिससे वे टेट सफल शिक्षकों के साथ किए गए वादों को पूरा करें। चुनाव के वक्त Jharkhand मुक्ति मोर्चा के मैनिफेस्टो में भी टेट सफल शिक्षकों को वेतनमान देने की घोषणा की गई थी, मगर सरकार बनते ही Hemant सरकार इसे भूल गई है। प्रोजेक्ट भवन घेरने जा रहे स्वयंसेवकों के साथ पुलिस की झड़प। सेवा अस्थायीकरण सहित पांच सूत्री मांगों के समर्थन में लगातार नवासी दिनों से राजभवन के समक्ष धरना दे रहे पंचायत सचिवालय स्वयंसेवकों का गुस्सा सड़क पर देखने को मिला। प्रोजेक्ट भवन घेराव करने पहुंचे राज्य भर के पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक जैसे ही धुरवा गोल चक्कर से प्रोजेक्ट भवन की ओर बढ़ने की कोशिश किए, पुलिस के साथ उनकी झड़प हो गई। प्रोजेक्ट भवन जाने की जिद पर अड़े पंचायत सचिवालय स्वयंसेवकों ने इस दौरान न केवल बैरिकेडिंग तोड़ने की कोशिश की, बल्कि सरकार के विरुद्ध जमकर नारेबाजी करते दिखे गए। स्वयंसेवकों में बड़ी संख्या में महिला कर्मी भी शामिल थी, जो घेराव कार्यक्रम की अगुवाई कर रही थी। बता दें, पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक को नियमित मानदेय मिले, पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक का नाम बदलकर पंचायत सहायक किया जाए, पंचायत सचिवालय स्वयंसेवक को पंचायती राज विभाग में समायोजित किए जाए मांगे हैं। Jharkhand एटीएस ने आतंकियों के कब्जे से बंधकों को छुड़ाया, हुई मॉक ड्रिल। राजधानी Ranchi में उस समय अफरा तफरी मच गई जब Jharkhand पुलिस मुख्यालय को सूचना मिली कि गढ़वा से Ranchi जा रहे एक वीवीआईपी को लश्कर के आतंकियों ने अगवा कर लिया है, जिसके बाद पुलिस मुख्यालय एक्टिव हुआ। Jharkhand पुलिस ने आतंकियों से निपटने के लिए तुरंत एटीएस को भेजा। एटीएस की टीम वारदात की जगह पहुंची और बहादुरी दिखाते हुए बंधक बनाए गए वीवीआईपी को छुड़ा लिया। साथ ही एटीएस ने आतंकियों को भी मार गिराया है। बता दें, Jharkhand में कहीं आतंकी हमला नहीं हुआ है। दरअसल आतंकियों से निपटने के लिए बनाई गई फोर्स Jharkhand एटीएस का शक्ति प्रदर्शन था। Jharkhand पुलिस ड्यूटी मीट के दौरान एटीएस ने आतंकियों से निपटने में अपनी जाबाजी का शानदार प्रदर्शन किया है। अठारहवीं Jharkhand राज्य पुलिस ड्यूटी मीट का आगाज जैप वन परिसर Ranchi में 4 अक्टूबर से 7 अक्टूबर तक अठारहवीं Jharkhand राज्य पुलिस ड्यूटी मीट चलने वाला है। इस कार्यक्रम में अनुसंधान से संबंधित हुनर को पुलिसकर्मी प्रदर्शित करेंगे। पुलिस ड्यूटी मीट का उद्घाटन Jharkhand सरकार के मंत्री आलमगीर आलम और राज्य के डीजीपी अजय कुमार सिंह ने किया। बता दें, बेहतर तकनीकी सूझबूझ अनुसंधान के तौर तरीकों पर पुलिस खुद अपनी कसौटी पर कितना खरा उतर रही है, इसके लिए हर वर्ष Jharkhand राज्य पुलिस ड्यूटी मीट का आयोजन किया जाता है। कोविड के दौरान इसका आयोजन नहीं हो पाया था।
Jharkhand विधानसभा में नियुक्ति गड़बड़ी मामला। Jharkhand विधानसभा में नियुक्ति में हुई गड़बड़ी के खिलाफ दायर जनहित याचिका पर सुनवाई के दौरान हाई कोर्ट ने तल्ख टिप्पणी की है। मुख्य न्यायाधीश संजय कुमार मिश्र की खंडपीठ ने नियुक्ति गड़बड़ी की जांच करने वाले जस्टिस विक्रमादित्य कमीशन की रिपोर्ट अब तक कोर्ट में पेश नहीं करने पर नाराजगी जताई है। हाई कोर्ट ने कहा है कि तीन बार आदेश के बाद भी रिपोर्ट पेश नहीं की गई। याचिकाकर्ता शिवशंकर शर्मा की ओर से अधिवक्ता राजीव कुमार ने पक्ष रखा है। निष्क्रिय पड़ी शक्ति कमांडो को सशक्त करने की कवायद तेज। राजधानी में मंचलों पर नकेल कसने, कॉलेज, स्कूल सहित घर से बाहर निकलने वाली महिलाओं की सुरक्षा के लिए 18 स्कूटी पर 36 महिला शक्ति कमांडो शहर में सक्रिय रहती है। हैरत की बात है कि अधिकांश छात्राओं को यह पता ही नहीं है कि शक्ति कमांडो की राजधानी में सक्रिय हैं, जो सिर्फ उन्हीं के सुरक्षा के लिए हैं। ऐसे में अब एक बार फिर से शक्ति कमांडो को बेहतर तरीके से एक्टिव करने की दिशा में काम शुरू किया गया है। बता दें, राजधानी में महिलाओं की सुरक्षा के लिए शक्ति कमांडो का गठन किया गया था। लाल रंग की स्कूटी पर दो महिला पुलिसकर्मियों को यह जिम्मेदारी दी गई थी कि वे खासकर स्कूल और महिला कॉलेज के आसपास कारगर तरीके से सक्रिय रहें, लेकिन ऐसा हो नहीं सका। शक्ति कमांडो यदा कदा ही स्कूल कॉलेजों के आसपास नजर आती हैं। हैरान की बात यह है कि प्रचार प्रसार के बावजूद बड़ी संख्या में स्कूल जाने वाली छात्राएं शक्ति कमांडो कौन है, उनकी क्या जिम्मेदारी है, यह भी नहीं जानती हैं। Jharkhand में ऑर्गन ट्रांसप्लांट के लिए बनेगी वेबसाइट। स्वास्थ्य विभाग Jharkhand में state organ and tissue transplant organisation को मजबूत बनाने की दिशा में काम करेगा। मृत व्यक्ति के शरीर से निकाले गए स्वास्थ्य अंग को सही समय पर प्रत्यारोपित किया जा सके, इसके लिए मेडिकल कॉलेज और आई बैंकों में समन्वय स्थापित किया जाएगा। समन्वय स्थापित करने के लिए स्टेट ऑर्गन ट्रांसप्लांट की अलग वेबसाइट बनाई जाएगी। इसमें सभी मेडिकल कॉलेजों और आई बैंक को जोड़ा जाएगा। मेडिकल कॉलेज और आई बैंक को प्राप्त स्वस्थ अंग की पूरी जानकारी इस वेबसाइट पर अपलोड करनी होगी। यह फैसला मंगलवार को स्वास्थ्य सचिव अरुण कुमार सिंह की अध्यक्षता में सोटो की राज्य स्तरीय बैठक में लिया गया है। साठ साल से अधिक उम्र के कलाकारों को सरकार देगी पेंशन। Jharkhand के बुजुर्ग कलाकारों के लिए अच्छी खबर है। प्रदेश के साठ साल से अधिक उम्र के ऐसे कलाकार जो वर्तमान में आर्थिक विपणन या अस्वस्थता के कारण अपनी कला का प्रदर्शन नहीं कर पाते, वैसे कलाकारों को Jharkhand सरकार अब पेंशन देगी। राज्य सरकार के पर्यटन, कला, संस्कृति, खेलकूद एवं युवा कार्य विभाग द्वारा इन्हें प्रति माह चार हजार रुपये मासिक पेंशन प्रदान की जाएगी। बता दें, धनबाद जिला कला संस्कृति नोडल पदाधिकारी दिलीप कुमार ने बताया है कि इस योजना का लाभ लेने के लिए जिला खेल कार्यालय में आवेदन जमा करना होगा। इसके लिए 6 अक्टूबर 2023 आखिरी तारीख तय की गई है।
पिज्जा डिलीवरी बॉय ने अढ़ाई लाख कर्ज लेकर पत्नी को बनाया नर्स, पत्नी बॉयफ्रेंड के साथ फरार। उत्तर प्रदेश के चर्चित ज्योति मौर्य केस जैसा ही Jharkhand के गोड्डा में भी एक केस सामने आया है। गोड्डा के डिलीवरी बॉय टिंकू माझी ने ढाई लाख रुपए कर्ज लेकर अपनी पत्नी को नर्स का कोर्स कराया। टिंकू मांझी पत्नी के सपनों को पंख लगाता रहा, लेकिन पत्नी प्रिया कुमारी ने बेवफाई कर दी है। प्रिया कुमारी अपनी प्रेमी के साथ फरार हो गई। मिली जानकारी के मुताबिक प्रिया ने नगर थाना क्षेत्र के बढ़ौना के अपने प्रेमी दिलखुश के साथ शादी कर ली है। शादी का फोटो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। धन्यवाद।